महिला विकास स्वयम रोजगार बहुत तेशिय संस्ता की ओर से हर बार की तरह इस बार भी शहर की रेशिम बाग मैदान पर नापपूर मेगा ट्रेड फियर हैंड लूम हैंडी क्राफ एक्जिबिशन और एमेजमेंट पार्क का आईचन क्या गया है महिला एक प्रकार का समार होता है जहां वैक्ति और अनिक प्रकार की वस्तोय देखनी को मिलती हैं महिला विकास स्वयम रोजगार बहुत शियर संस्ता की ओर से मेली का आईचन क्या जाता है इस मेली का इंतजार बच्चों से लेकर बड़ों तक करता है बच्चों में मेली को लेकर अध्यादी खुशी और उच्जापी देखनी को मिलती हैं बच्चे मेलों से बहुत से खेलों और जुलों का आनन लेते हैं महिला विकास वयम रोजगार बहुत देशे संस्ता की ओर से नागपुर मेगा ट्रेड फेर हैंडलूम हैंडिक्राप एग्जिबिशन एंड एमेजमेंट पार्क का जो है हर साल की तरह साल भी जो है आईजन किया गया है रेशिम बाग के जो ग्राउन पे हम देख पारे कि इसका भवे जो है गेट है इंटरंस है यहां से और आप देख पारे हो कि हमेशा की तरह जो है महिला विकास स्वयम रोजगार बहुत देशे संस्ता शहर के विविद परिसर में इसका आईजन करती है नागपुर मेगा ट दिखाई दे रहे हैं तो अंदर चलते हैं हम आपको बताते कि इस बार इस मेगा ट्रेड फेर में क्या नया है क्योंकि बहुत सारी नई चीज़े यहां आई है ऐसा हमें बताया गया आई जो कि दौरा तो चलिए मेरे साथ अंदर जाके देखते हैं कि कि किस तरह से जो है न आपको बता रहे हैं नहीं यह है नापूर के रेशिम बाक स्थी जो मेगा ट्रेड फेर नापूर मेगा ट्रेड फेर जो लगा है वहां का यह फिश टनल है आप देख पा रहे हो कि यहां लोग भी कितना एंजॉय करते दिखाई दे रहे ऐसा लग रहा है कि हम कही आए है ब परिवार के साथ इस टनल का जो है आप लुफ उठा सकते हो आप देख पा रहे हो कि यहां भी कितनी सुंदर सुंदर मशलिया जो है हमें दिखाई देती है और ऐसा हमें लगता है कि हम भी कही बहार आए है इस टनल को देखने में पर नहीं यह नापूर में ही इसका लुफ साथ से यहां पर वहत करते हैं राम तक स्पिट में वैसे अभी आज चुट्टी है तो घूमने आ गए ज़स्ट यहां पर बहुत अच्छा जब हम लोगों ने एंटर किया काफी अच्छा लगा अभी और पेंडिंगे अंदर जाएंगे और इंजॉय करेंगे अभी तो फि आपको दिखानी हैं चलिए मेरे सार हर बार जो है इस इस तरह की मश्लिया जो है वह देखने मिलेगी आप देख पा रहे हो कि प्यारी यह रंग भी-rimワ्झा जो है यहां पर हमें दिखाई दे घेए लिए लोग इसका Bamсуд your plebs wet क्योंकि यह बहुत ही अनोख्ा है क्योंकि एंत्री करते ही हमें फिशो तनल जो unya इन गारी दिखाई दे रहे है विशो फिश तनल से हम जाते हैं तो छोटी-छोटी-बडि हर ठरकार म्शलिया जो है हमें यह दिखाई दे रही है और जो यहां लोग आ रहे हैं वो entrance से ही इतना खुश हो जाते क्योंकि यह fish tunnel इतना प्यारा बनाया है इसकी बनावट जो है इतनी प्यारी बनाई गई है साथ इसाथ यहां पे बहुत विविद प्रकार की मशलिया जो है कुछ अंदे की मशलिया भी यहां हमें देखने मिलती है जिसे देखकर खास तोर पर छोटे बच्चे जो है काफी उतसाइथ होते दिखाई देते हैं और यह पिश्टनल जो है काफी आकरशन का वीशे इस मेगा ट्रेड़ फेर का रहा है बहुत अच्छा लग रहा है औ जो है इस मेले का लुप उठाते हमें दिखाई दे रहे हमाई साथ कुछ लोग है उनसे जानते क्या बताओ कि सर आपको मेला कैसा लगा इस बार का से आप आया हो किसके साथ है क्या यहीं से नागपुर से बिलॉंग करता हूँ अठोला से आया हूँ मेला अच्छा लगा जो हमें बहुत सारे फूड के स्टॉल दिखाई दे रहा है इस बार बहुत कुछ नया है इस मेले में तो आप देख पारे हो यह स्मोग पान है स्मोग बिस्किट का भी आप मजा ले सकते हैं जैसे बच्चे जो है जूले और आधी चीजों का जो मजा ले रहे तो यहां पे का भी मजा आप ले सकते हैं फिश टैनल के साथ साथ तुम ने देखा कि यहां यह जो स्मोग पान है आपके यहां स्टॉड लगाए खिआ उर एक बार नी Pacifica नगन हपा खाकर लेका जाते हैं, और डिसी बान ऐख भी आप झाल लग कले एपיפ है और हूज सव्रेक्शृ तो हम ने देखा कि यहां जो है यहर मेले में जो है अपना स्टॉल लगाते हैं लेकिन पहली बार इस मेले आये और इन्हें बहुत ही अच्छा प्रतिसाद यहां मिल रहा है हम देख पारे कि यहां गर्दी भी बहुत दिखाई दे रही है अब छोटे बच्चे भी मजा यहां लेते हुए हमें दिखाई देंगे अभी फोटी बच्चेश भी बिस्कीट चैसे बटे जो है पान स्मोक कि अपन का मज़ा लेते हैं तो बच्चों के लिए भी वैफर्स और बिसकित यहां है तो बच्चे क्टारिफित कर दो है और पर पसंद करूंगा आपने बच्चों के साथ थैंक यू अपने भी लिण खुटिट लिए का जाली अप्को मेले में आकर शह लग रहां पिश टैनल दिखा आप इसे कई चीज़े हैं जो बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी आकशित करती हैं इस पार मेरिका खास आकशन बना है फिस चनल स्मोक बिस्केट स्मोक पान और स्मोक वाफल इसके साथ घरेलों सजावट की वास्तोय हो या फिर नमकिन ड्राइफ रूट्स अचार और मसाले आ जिसका आनन मेले में आए लोग ले रहे हैं उसके बाद जो है अगर आगे हम जाते हैं तो यहाँ पे बच्चों के लिए जो ब्लो पेन रहता है उसका एक स्टाल है उसके बाद जो है हैं लूम वाले टोवेल बेड़ शीट उसका भी स्टाल यहाँ है उसके बाद लेडिस गार्मेंट का भी स्टाल हमें यहां बच्चे आते हैं उनके लिए खिलोन का स्टॉल भी हमें दिखाई दे रहा है हम यहां पर जो यह घरिलू स्पाइसे से उनसे पुंचना चाहेंगे कि कैसा लगा आपने यहां आपका जो है स्टॉल लगाया है किस तरह को ग्राहकों का प्रतिसाद है क्या बताऊ यह मसाला है म माडम इसमें फ्राय बना सकते हैं आप कौनसे भी तरकरी ले लो ऐसा मिला कि फ्राय कर दो नम्मक मिठ्ची कुछ डालने की जरूद नहीं ऐसे मसाले वेच के हैं नानवेच का है तो हमने देखा कि पहले बार जो है यह नानदेर से आये है आर एन स्पाइसे के नाम से इनका स्टाल है और आपको अगर कोई भी मसाले लेने हो वो चाहे वेच हूई या नानवेच आप यहां आई यहां बहुत सारे स्टाल हमें दिखाई देते हैं आप यहां से हर एक चीज यहां से खरीच सकते हैं साथ यह आगे चलते हैं और देखते हैं और क्या क्या है इस मेले मे आप यहां देख पा रहे हो कि यहां जो विज जो भी बस दुए है यह सब लक्ड़ी की बनी भूई है अब यह आप कहां से आये हो क्या बता ऊए यूपी सारण को साहे गया आप अच्छा है तो यह भाईया जो है यूपी से आये है इनका स्टॉल झूँ है हम देख पारे यहां alchal pi के लिए का जहरे कि इस सबस्कें रहा है और जो सॉत झरल गे को और ऑपन पर डिक गिंगा रहा है जह तोर यहां है पर यहां रख भार शाम काम की जो चीजा रहा है लुज़ों की के घर्चावत के निया हूं मत तृट Worth और बहुत सारे काफी नमकीन यहां पर हैं रखे हुए इसके बाद जो है यहां पर एक और हमें ऐसा असल खानदेशी नाशने नागली के फिंगर का स्टॉल भी दिखाई देरा है जहां हमें पापड जैसी और फिंगर जैसी चीज़ें यहां पर दिखाई देरी इसके बाद जो है बहुत सारी चीजे जो है घरेली सजावट के लिए भी एक यहां स्टाल है आप देख पारे कि कितने प्यारे-प्यारे दिये हैं या मोर से बने हुए जो लटकन है जो घर के लिए सजावट के लिए यूज होता है मेला पूरे बातावरं को खुशी सिफ़र देता है बच्चों के लिए मेला मनोरंचन का बहुती अच्छा मातिव है बच्चे मेले में लगे जूलू का आनन देते हैं इसी का ध्यान रेक्तिवे महिला विकास वैम रोजकार बहुत तेश्य संस्ता की ओर से कई तरह की नए चुली अमेस्मेंट पार्क का आयुचन क्या क्या है मेले में कई फूट स्टाल भी लगे हैं और लोग स्वादिश्ट वेंचनु का आस्वाद ले रही है क्यामरा परसन अजित कुवर के साथ शितीचा द्यश्मुक की रिपोर्ट